इसकी एक टर्म है जो आजकल बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रही है पूरे वर्ल्ड में, that is neuroplasticity. ये क्या है? What is it basically?
हमारे ब्रेन के अंदर अगर आप, अ, मैं आपके बार बार फिलोसफी को टच कर रहा हूँ क्योंकि मेरे को ही बड़ा ना वो पसंदीदा सब्जेक्ट है वो। आपका ब्रेन में जितने न्यूरॉन्स हैं ना, इट्स बिलियंस ऑफ न्यूरॉन्स और उनके कनेक्शंस हैं आपस में। बिलियन तार हैं आपके दिमाग के अंदर और वो तार एक दूसरे से बात भी करते हैं, उनको कनेक्ट भी करते हैं। ऐसा नहीं है कि हर न्यूरॉन हर से बात कर रहा है, लेकिन by and large there are neural networks, spinothalamic tract हैं, वो सब हैं, और कहीं ना कहीं I am sure एक न्यूरॉन दूसरे से हर लेवल पे बात करता होगा जो हमें भी नहीं पता है अभी।
चाहे वो बहुत ही माइक्रो लेवल पे हो, और ऐसा हमारे पास कोई डिवाइस ही नहीं है देखने के लिए कि वो किस लेवल पे हो रहा है, बट उसको सिनेप्सिस कहते हैं, if I am not wrong, right?
एग्जैक्टली Synapses, yes. तो हमारा ब्रेन अपने आप में एक यूनिवर्स से कम नहीं है।
Hmm.
बेशक आप यूनिवर्स को अपने आप में देख लो, एक आदमी को देख लो, एनिमल को देख लो, प्लांट को देख लो, it grows from seed and then it manifest itself and then it's involute, it's evolutes, you know, same pattern. तो हमारे ब्रेन में जो न्यूरॉन्स हैं, इतने सारे न्यूरॉन्स, इनिशियली जब बच्चा, अ, मतलब माँ के पेट में होता है, वहाँ से आपकी यात्रा शुरू होती है न्यूरॉन्स की। नंबर्स बढ़ते हैं, फिर धीरे धीरे उनके कनेक्शंस बनते हैं और कनेक्शंस हमारे आजीवन बनते रहते हैं। शुरू में नंबर ऑफ न्यूरॉन्स भी बढ़ते हैं, जिसको हम बोलते हैं कि प्लास्टिसिटी बहुत ज़्यादा है, और जिस एरिया में हम जितना ज़्यादा काम करते हैं उतने ही ज़्यादा कनेक्शन बनते हैं, न्यूरल सर्किट डेवलप होता है, दैट इज़ प्लास्टिसिटी। और दूसरा आप ये देखिए, शुरू के दो साल में हमारा ब्रेन मैक्सिमम बढ़ता है, उसके बाद सात आठ साल की उम्र तक भी हेड सरकमफ्रेंस जो है थोड़ी थोड़ी बढ़ती रहती है, जो हेड साइज बढ़ता है it is because of brain inside. लेकिन सात आठ साल के बाद इट्स वेरी मिनिमल, और बारह साल के बाद ये स्ट्रक्चर हमारा जो बॉक्स है इट डजेंट इंक्रीज। तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि उसके बाद हम सीखना बंद कर देते हैं या we don't learn new things. वो कैसे होता है? It is all because of new synapses, new connections, new neural circuits.
Right.
जितना आप अपने दिमाग के पर्टिकुलर एरिया को चैलेंज करोगे, पुश करोगे, you work behind it, then you will get more and more knowledge.